Hello friends, welcome to my channel my unique academy. Friends, आपके भी मन में ये होगा कि सर BA में या फिर MA में एग्ज़ाम में कॉपी कैसे लिखें कि अच्छे marks मिल जाएं। अक्सर लोग कहते हैं कि BA, BSc, BCom या फिर ग्रेजुएशन में आप अच्छे marks नहीं ला सकते हैं, 90% marks लाना बहुत ही मुश्किल है। लेकिन आज मैं आपको कुछ ऐसे टिप्स और ट्रिक्स बताऊंगा जिनको फॉलो करके आप BA, BCom, BSc, MA, MCom कोई भी ग्रेजुएशन में आप कोर्स कर रहे हैं तो उसमें आप 95% प्लस marks ला सकते हैं। वीडियो को पूरा देखना, आपको पूरा टिप्स और ट्रिक्स यहाँ पर बताया जाएगा कि आपको BA या फिर MA में कॉपी कैसे लिखनी है, ओके, शॉर्ट क्वेश्चन कैसे लिखना है, लॉन्ग क्वेश्चन कैसे लिखना है और वेरी शॉर्ट क्वेश्चन कैसे लिखना है, सब कुछ बताया जाएगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखना, सब समझ में आ जाएगा। दोस्तों, सबसे पहली टिप्स और ट्रिक ये है कि जब भी आपके पास पेपर आए, BA का फिर MA का, जिसका भी आप पेपर दे रहे हैं, एग्ज़ाम है आपका, जब भी आपके सामने पेपर आए तो सबसे पहले आपको 15 मिनट पेपर पढ़ने के लिए मिलता है, उसमें से आप 10 मिनट पेपर को पढ़ने में दीजिए। ओके, पेपर को आपको ध्यान से 10 मिनट तक पढ़ना है, ध्यान से 10 मिनट तक पढ़ना है। फिर 5 मिनट में आपको अपना पूरा डाटा फिल करना है, 5 मिनट में, ओके, और सही से, यानी रोल नंबर जो कुछ भी उसमें अपना कोड वगैरह पूछ रहा है, कॉलेज का code, roll number, student number, जो भी उसमें पूछ रहा है आपको वो एकदम करेक्टली फिल करना है सही से। ओके, तो 15 मिनट आपने पेपर को पढ़ने में और सही इन्फॉर्मेशन फिल करने में लगा दी। अब दूसरी टिप्स क्या है? दूसरी टिप्स ये है कि आपको डिसाइड करना है कि कौन सा क्वेश्चन पहले करना है। देखिए, बेसिकली 3 टाइप के क्वेश्चन आपके पेपर में आएंगे, very short, short and long. कोशिश कीजिए कि वेरी शॉर्ट क्वेश्चन जो है उनको आप पहले निपटा दीजिए, पहले ही कर लीजिए। वेरी शॉर्ट क्वेश्चन पहले करने से फ़ायदा ये होता है क्योंकि इनके नंबर बहुत ही ठोस होते हैं, सॉलिड। ओके, मतलब आपको 2 या 3 लाइन में इनका आंसर देना रहता है, और अगर आपने इनका सही आंसर दे दिया, मान लीजिए 10 वेरी शॉर्ट क्वेश्चन पूछा उसने दो दो नंबर के थे और आपने दसों का सही इन्फॉर्मेशन दे दिया, सही से उसको लिख दिया, तो एग्जामिनर जो है उस पर बहुत अच्छा इंप्रेशन जाता है। ओके, वो पहले आपका वेरी शॉर्ट ही पढ़ेगा, लॉन्ग क्वेश्चन नहीं पढ़ता है कि भाई डिटेल में पढ़ना है, शॉर्ट क्वेश्चन पढ़ेगा। अगर उस वो आपने सही लिखा है तो समझ जाएगा कि इस बंदे ने वेरी शॉर्ट क्वेश्चन बहुत अच्छा लिखा है, एकदम सही इन्फॉर्मेशन दी है, इसलिए इसके लॉन्ग क्वेश्चन और शॉर्ट क्वेश्चन भी अच्छे होंगे। तो एक अच्छा इंप्रेशन जाता है एग्जामिनर पर और वो फिर आपको अच्छा नंबर देने लगता है। तो कोशिश करना है कि आपको सबसे पहले वेरी शॉर्ट क्वेश्चन लिखना है। हालांकि अगर आप वेरी शॉर्ट नहीं लिखना चाहते हैं, सबसे पहले लॉन्ग लिखना चाहते हैं शॉर्ट, तो कहीं से भी आप कोई प्रश्न लिख सकते हैं। ओके, किसी भी प्रश्न का उत्तर आप लिख सकते हैं। मा-, मान लीजिए आपको आखिरी वाला सबसे अच्छा आता है, तो जो आखिरी वाला है उसका आप आंसर पहले लिख दीजिए, सबसे आखिरी वाला। लेकिन ध्यान ये देना है कि आपको उस आंसर का नंबर लिखना है। जैसे मान लीजिए खंड का का पहला, ओके, आपने एक प्रश्न पढ़ा लास्ट में है खंड गा का तीसरा क्वेश्चन, तो जब आप उत्तर लिखेंगे तो उसमें आपको लिखना पड़ेगा उसके ऊपर कि खंड गा का तीसरा उत्तर। ओके, इस प्रकार से आपको ये लिखना पड़ेगा। मतलब कोई भी आप प्रश्न करें, कोई भी उत्तर लिखें तो उसका आपको नंबर, खंड जो भी है वो डाल देना है। और कॉपी के दोनों तरफ पहले से आपको हाशिया खींच लेना है। हाशिया मतलब रेखा, एक फ्रेम बना लेना है ताकि आपकी कॉपी खूबसूरत दिखे। ओके, तो इतना आपको करना है। ये दूसरी टिप्स थी। तो आपको दूसरी टिप्स समझ में आ गई होगी। मेरी सलाह है आपसे कि आप वेरी शॉर्ट क्वेश्चन पहले करें, ओके, क्योंकि उससे एक अच्छा इंप्रेशन जाता है, मैंने आपको बताया, और फिर नंबर ज़्यादा मिलने के चांस बढ़ जाते हैं। अब बात करते हैं लॉन्ग क्वेश्चन और शॉर्ट क्वेश्चन कैसे लिखने हैं। शॉर्ट क्वेश्चन अक्सर 200 शब्दों में पूछे जाते हैं, लॉन्ग क्वेश्चन 500 शब्दों में पूछ लिए जाते हैं अक्सर। तो देखिए, सबसे पहले अपने दिमाग से निकाल दीजिए कि हम कुछ भी लिख देंगे तो नंबर मिल जाएगा। ऐसा लोग कहते हैं कि बीए कर रहे हैं, एमए कर रहे हैं, कुछ भी लिख दो, कहानी बना करके नंबर मिल जाएगा। अगर आपको अच्छा नंबर लाना है तो ये कॉन्सेप्ट, ये विचार अपने दिल से, दिमाग से निकाल दीजिए। लॉन्ग या फिर शॉर्ट क्वेश्चन लिखते समय कोशिश करनी है कि आप उसको एकदम कहानी की तरह ना लिखें, ओके, कि एक बार पेन रख दिया कॉपी पर, फिर लास्ट तक पूरा लिख दिए, बीच में ना कोई हेडिंग डाली, ना कहीं ब्लैक पेन का यूज़ किया, ना स्केच का यूज़ किया, ना कोई इन्वर्टेड कामा, ना कोई कथन, कुछ भी नहीं लिखा, सिर्फ एक कहानी की तरह लिखते चले गए। तो ऐसा करने से आप नंबर अच्छा नहीं ला सकते। सबसे पहले क्या करना है, आपको लॉन्ग क्वेश्चन का आंसर देते सबसे पहला पॉइंट आपको भूमिका या फिर प्रस्तावना लिखना है, सबसे पहला पॉइंट, ओके, भूमिका या प्रस्तावना। फिर उस भूमिका प्रस्तावना में क्या लिखना रहता है कि जो कुछ भी वो पूछा है, मान लीजिए वायु प्रदूषण और उसके कारण पूछा है, तो सबसे पहले आपको बताना है भूमिका में कि भाई प्रदूषण है क्या, ओके। भूमिका प्रस्तावना में थोड़ा सा आपको उसके बारे में बेसिक जानकारी देनी है।
फिर क्या करना है, आपको जो पूछा है वो लिखना है, मेन कारण, कुछ पॉइंट में कुछ हेडिंग डाल करके आप लिख सकते हैं, नंबर एक, नंबर दो, नंबर तीन, ओके। हेडिंग डाल करके आपको इस केस का यूज़ करना है हेडिंग डालने के लिए, या फिर ब्लैक पेन हो उसका यूज़ करना है। बढ़िया आपको अंडरलाइन कर देना है, ओके। फिर लास्ट पॉइंट जो है, लास्ट पॉइंट जब आप लिखें लॉन्ग क्वेश्चन का, तो उसमें आपको निष्कर्ष जरूर लिखना है। एक हेडिंग डालनी है लास्ट वाली, निष्कर्ष, उसमें आपको कुल मिला करके क्या होता है, क्या समझे, ये लिख देना है, ओके। आपको समझ में आया? पहला पॉइंट भूमिका या प्रस्तावना, और लास्ट पॉइंट आपको निष्कर्ष लिखना है। बीच में आप जो पूछा है वो मेन टॉपिक लिख दीजिए, ओके। बीच बीच में मान लीजिए कोई चीज़ इंपॉर्टेंट है, डेट वगैरह, तो उसको हाईलाइट कर दीजिए, ब्लैक से लिख दीजिए, या फिर किसी विद्वान की परिभाषा या कोई कथन आ गया तो उसको हाईलाइट करके इन्वर्टेड कॉमा में लिख दीजिए, इससे थोड़ा सही इंप्रेशन जाता है, ओके। बाकी मान लीजिए 500 शब्दों का क्वेश्चन है तो ज़रूरी नहीं कि 500 शब्दों में ही लिखें, आप 400 450 में लिख दें। अगर 200 का है तो 170 से 180 शब्दों में लिख सकते हैं। बट होना क्या चाहिए कि थोड़ा शब्दों के बीच गैप होना चाहिए, एक प्रॉपर गैप होना चाहिए, ओके, ताकि आपका क्वेश्चन भी ऐसा लगे कि आपने 500 शब्दों में लिखा है, ओके, और राइटिंग भी आपकी सुंदर बनेगी, खड़ी और बड़ी लाइन सीधी रहेगी तो राइटिंग आपकी सुंदर बनेगी, और शब्दों के बीच एक प्रॉपर गैप होना चाहिए, मैंने बताया। तो इससे आपकी कॉपी भी भरी दिखेगी और आपको कम लिखना भी पड़ेगा, आपका टाइम भी बचेगा। और भी बहुत सारी चीज़ें आप कर सकते हैं, जैसे साफ़ सुथरा रखना है भाई कॉपी को, ज़्यादा कटिंग नहीं करनी है कि एकदम घोंच दिया, ओके। और भी जैसे आप जब भी कोई नया प्रश्न स्टार्ट करें लिखना तो उसको नए पेज से लिखें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। बाकी सारी चीज़ें आप जानते हैं कि कैसे लिखना है, और मैंने बताया हाशिया वगैरह खींच देना है सही से, हेडिंग डाल करके, प्रश्न का नंबर डाल करके कि कौन से प्रश्न का उत्तर है आपको लिखना है। इस तरह से प्रश्न का उत्तर डालने से रहता है कि आगे पीछे अगर आपका हो जाता है तो एग्जामिनर समझ जाएगा, ओके, नहीं तो उसको प्रॉब्लम होती है कि ये कितने नंबर वाला है, कि ये क्या है, ओके। तो इतनी सारी चीज़ें करनी है तो आपको 95 प्लस परसेंट marks मिल सकते हैं और आते भी हैं। ऐसा नहीं कि ग्रेजुएशन में बहुत लोग कहते हैं 70 बहुत है, 70 तो यार बहुतों का आता है, आपको 95 प्लस परसेंट नंबर लाना है तो आएगा। और अगर वीडियो पसंद आई हो, ट्रिक्स और टिप्स आपको थोड़ी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और मेरे 95 प्लस marks आए हैं, अगर आप देखना चाहते हैं मेरा रिजल्ट तो आप Instagram पे फॉलो कीजिए, वहाँ पर मैं आपको दिखा दूँगा।